नहीं, पहले पहले मुझे ऐसा लगा मैडम
हाँ
इतना डीप में पढ़ के अपने को पीएचडी थोड़ी करना है। जब मैं एग्जाम को गया तब मुझे समझ में आया मैडम कि बहुत इंपॉर्टेंट है ये।
हाँ। हाँ, यही यही चीज हमको बाद में समझ में आती है।
हाँ मैडम।
चलिए आज डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर, इनका नाम कैसे पड़ा, ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पार्ट हो जाए, ये कॉन्स्टिट्यूशन में कैसे आए, गांधी जी और इनका क्या था, और गांधी जी क्यों चाहते थे कि वो इनका हिस्सा बनना चाहिए, उस समय कौन सी चीजें हो रही थी, विल डिस्कस नाउ।
जाने का।
इनका नाम, जो पूरा नाम भीमराव रामजी अंबेडकर, ऐसे आपने सुना है उनका नाम, बराबर है ना? लेकिन एक्चुअल उनका नाम क्या था, एक्चुअल उनकी सरनेम क्या थी, और उन, हाँ, उनको ये क्यों इनके नाम से ऐसे बुलाया जाता है, वो सब आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है।
सबका।
अब भीमराव जी जो फर्स्ट इंडियन जूरिस्ट थे, जिन्होंने, मैं थोड़ा सा उधर भी लेके जाती हूँ, थोड़ा वहां भी लेके जाती हूँ, just try to understand the concept. वो एक इकोनॉमिस्ट थे, पॉलिटिशियन थे, सोशल रिफॉर्मर थे, और लॉ में उन्होंने काफी अच्छा ये किया। और जवाहरलाल नेहरू जो थे, आपको पता है कि उन्होंने क्या किया इसमें, और इनका और उनका कैसे रिलेशन बना, वो भी मैं आपको बताती हूँ। अब ये जो थे, ये बॉर्न हुए थे फोर्टीन ऑफ अप्रैल 1981 में, है ना। और ये कहाँ बॉर्न हुए थे? मध्य प्रदेश, एक छोटा सा गांव है वहां पर मऊ नाम का, जहां पर इनकी पैदाश है, ठीक है। और ये जब उस गांव में रहते थे, जो मऊ नाम का जो गांव था, जो एमपी साइड है, ये जो बेटे थे, ये रामजी मलोजी सकपाल के बेटे थे। उनकी माँ जो है वो भीमा बाई, ठीक है। और वो उनके पिताजी जो थे वो इंडियन आर्मी ऑफिसर थे, ठीक है।
अरे
उनके बाद
वो इधर बच्चा है बाहर।
ऑफ योर माइक्स डार्लिंग,
माइक बंद कीजिए, माइक।
एक second,
Madam birth in
we'll have a healthy conversation, don't worry, ठीक है। पहले यहाँ से थोड़ा सा पॉइंट ऑफ व्यू समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। चलिए, उसके बाद जो अ, ऐसे था कि जो ये अ, भीमा भाई है, उनके नाम से ही उनके बेटे का नाम भीम जो है वो रखा गया था।
और इनके और भी बच्चे हुआ करते थे। और ये जो है भीमराव जी, ये सबसे छोटे बेटे हैं इनके। और इनकी जो फैमिली थी, और इसके बाद इसके जो पिताजी है वो रिटायर्ड हो गए, है ना, 1894 में।
अनम्यूट म्यूट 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 म्हणजे आपले ऐकू जात नाही ना पुढच्याला.
यस, वो रिटायर हो गए। और उसके बाद में पांच साल की उम्र में इनको स्कूल में इनका दाखिला करवाया गया था, ठीक है। अब जब ये मऊ में रह रहे थे, उसके बाद ये शिफ्ट हो गए दापोली में, जो कि महाराष्ट्र का हिस्सा है, ठीक है,
हा अनम्यूट केलं. म्यूट केलं तर.
ठीक है। जैसे ये वहां पे शिफ्ट हुए, उसके बाद में इनका ऐसा था कि इनकी जो मम्मी है वो एक्सपायर हो गई, है ना। आई थिंक इनकी मम्मी सातारा में एक्सपायर हो गई, वहां के बाद ये सातारा चले गए दापोली के बाद में, ठीक है। वो सातारा भी अपने महाराष्ट्र का ही हिस्सा है, ठीक है। और उनकी मम्मी की कुछ सेहत जो थी वो ठीक नहीं रहती थी। फिर जैसे उनकी मम्मी एक्सपायर हो गई तो उनकी आंटी थी मीरा, उन्होंने उनका देखभाल किया, उन्होंने उनका पूरा ध्यान दिया। और राम जी और मीरा जी जो हैं वो दोनों मिलके इनका पालन पोषण करने लगे, जो दूसरे बच्चे भी इनके थे। अब जो भीमराव जी जब स्कूल में एडमिट होने के बाद में, after he went to the school, जैसे उनका वहां पे दाखिला हुआ, वो स्कूल में एडमिशन होने के बाद में वो जब क्लासरूम में बैठते थे ना, तो उनसे ये कहा जाता था कि आप हमारे साथ में ना बैठे, ठीक है, ड्यू टू अनटचेबिलिटी, है ना। इन लो, इनको जो ये क्षत्रिय जो जो कास्ट से ये आते थे, अब इसमें आपको पता है कि हमारे इंडिया की जो कास्ट होती थी बुद्धिस्ट, आगे बताऊंगी मैं सारी इसको लेकर भी, तो इनको कहीं ना कहीं क्लासरूम में सेपरेटली बैठने के लिए बोला जाता था। और जब पानी पीने की बात आती थी तो वो पानी को ये टच नहीं कर सकते थे। और पानी पीने के बाद पर भी इनको ऐसे हुआ करता था कि जो स्कूल का प्योन होता था वो पानी का टैप ऑन करता था, उसके बाद में इनको पानी दिया जाता था, ठीक है। He was not use allowed to use that water also, ठीक है। अब इनको समझ में ही नहीं आता था कि ये अनटचेबिलिटी क्यों है, क्यों हमको छुआ, हम लोगों को कुछ बीमारी तो है नहीं या कुछ ये प्रॉब्लम तो है नहीं, तो हमारे साथ ऐसा क्यों व्यवहार किया जाता है। तो इन्होंने ये सब चीजें देखी, ठीक है। उसके बाद में जैसे ये आए, ठीक है, उसके बाद में इन्होंने देखा कि भाई मेरे साथ में तो इतना ये किया जा रहा है, जो कहीं ना कहीं इट इज वेरी रॉन्ग ना इन द सोसाइटी। और तभी के टाइम्स में जो भीमराव जी को जो रेस्पेक्ट तो थी नहीं, क्योंकि वो एज अ भीमराव तो थे ही नहीं तभी, he was just a child. और जैसे जैसे वो बड़े होते गए उन्होंने अपनी एजुकेशन को ये किया।
तो एक बार वो अपने गांव वापस आते हैं तो वहां पर वो एकदम वेल ड्रेस्ड थे, एकदम नीट एंड टाइन अपने ब्रदर के साथ आ रहे थे। तो उस समय उनको जो स्टेशन था जहाँ पे वो उतरे थे, आफ्टर that उनको अपने गांव में जाना था, ठीक है। लेकिन उन लोगों को ऐसे था कि इनके साथ में हम नहीं बैठेंगे, अगर हमने इनके साथ में बैठ बैठ लिए तो हम भी पल्यूट हो जाएंगे, हम बीमार हो जाएंगे, हमारे को भी कुछ ना कुछ हो जाएगा। जो लोगों की एक थिंकिंग व्यू है, जो लोगों की एक अंडरस्टैंडिंग है। तो उसके बाद में जैसे जो बुलक कार्ट वाला था, जो उनको लेके जाने वाला था, उनको गांव में छोड़ने वाला था जहां पे वो रहते हैं, तो उन्होंने ऐसे देखा कि बाबा इट्स नॉट फेयर कि उसने कहा कि मैं इस गाड़ी पे नहीं चढ़ूंगा, अगर आपको बैठना है तो आप बैठिए। और वो जो बुलक कार्ट होल्डर था वो नीचे चल रहा था और ये उसमें बैठ के गए। इनफैक्ट इनको खुद ड्राइव करना पड़ा था। तो उन्हें ये लग रहा था कि ये जो अनटचेबिलिटी, ये तो स्टुपिडिटी है, ये क्रूरता है, ये सही नहीं है। और उस समय ऐसे होता था कि गांव में आपको पता है बार्बर्स तो होते ही थे ना, बार्बर जो, जो बाल काटते हैं वो होते थे, लेकिन फिर ये दलित थे तो इनको कहीं ना कहीं बार्बर्स जो होते थे ना उनका बाल भी कट नहीं करते थे, दे वर नॉट अलाउिंग कि मतलब ऐसे होता था कि नहीं बाबा, वो जो कास्टिज्म का प्रॉब्लम होता था इन लोगों के साथ में कि नहीं हम तो नहीं करेंगे। तो उसके बाद में अ, कहीं ना कहीं ये सब चीजें चलती रही। उनकी सिस्टर जो थी उनके हेयर कट करती थी, मतलब उन्होंने बहुत बैड टाइम देखा और खुद ही एक्सपीरियंस किया। आज हम जब तक खुद एक्सपीरियंस नहीं करते हैं ना तब तक हमें ये सारी चीजें पता नहीं चलती है, till you don't experience yourself. अब जब स्कूल में पढ़ने लगे तो वहां के जो टीचर थे वो अपर कास्ट के टीचर थे, और जो स्कूल में ये पढ़ते थे ना तो उनका नाम शायद ये था कृष्णा जी केशव अंबेडकर, है ना, उनका नाम यही था आई गेस सो। और इनफैक्ट मैं ये बता दूं कि भीमराव अंबेडकर जी जो सरनेम अंबेडकर पड़ी थी वो it was not Ambedkar, it was Ambedkar ऐसे करके उनका कोई सरनेम था, बिकॉज जो गांव में वो रहते थे उनकी सरनेम को ही उनके फादर ने लगाया था, ठीक है। एक्चुअली तो उनका नाम क्या था उनके फादर का, रामजी मालोजी सकपाल ना, इट वाज नॉट अंबेडकर, ठीक है। लेकिन वो सरनेम लगाने का है तो इसलिए वो जो गांव का रहते थे उसका उन्होंने सरनेम लगाया, अम्बाडे करके उन कोई तो गांव का नाम था। तो उनके फादर ने बाद में उनकी जब मदर एक्सपायर हो गई उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया कि उनकी जो AUNT है उनको ध्यान देने लगी, सब करने लगी, वट एवर इट वॉज। तो उस समय इनके फादर ने डिसाइड किया कि अभी मुझे फिर से शादी करनी है। तो अब ये देख के कहीं ना कहीं वो जो भीमराव जी थे अपने मदर से बहुत प्यार करते थे, बहुत टू द हार्ट उनका बहुत ये था। तो जब उनके फादर दूसरी शादी कर रहे थे ना तो उनको ये लग रहा था कि मैं घर छोड़ के भाग जाऊं। तो कहीं ना कहीं उनको इस बात का बहुत बुरा लग रहा था।
फिर उन्होंने सोचा कि मैं वहां से बॉम्बे चला जाता हूँ। फिर उसके बाद में उन्होंने कहा कि भाई मैं अगर घर छोड़ के जाता हूँ तो अ, उनके पास तो पैसे ही नहीं थे, अगर घर छोड़ के जाएंगे तो उनके पास कुछ था ही नहीं, है ना, ऐसे कैसे वो छोड़ के चले जाएंगे। तो उन्होंने अपनी अ, जो AUNT है उनके पर्स खोली, उस पर्स में से सिर्फ एक ही डॉलर पड़ा था और उनके बाद उनको शर्मिंदा महसूस हुआ, he felt so bad about it कि दिस इज नॉट राइट मैं जो कर रहा हूँ। वो एक डॉलर उन्होंने वहां पे ही वापस रख दिया और वो बहुत शर्मिंदा थे इस बात पे कि वो चोरी करने गए थे, ऐसे उनको एक फीलिंग आई थी। फिर उन्होंने ये प्लान कैंसिल कर दिया कि मैं घर छोड़ के नहीं जा रहा हूँ। उसने प्रॉमिस किया कि मैं अ, बहुत स्टडी करूंगा और आई स्टडी वेरी हार्ड और मैं कुछ इंडिपेंडेंट बन के दिखाऊंगा, दुनिया के सामने कुछ करके दिखाऊंगा। तो उसके वजह से अ, जो ये अ, वो बॉम्बे चले गए, राम जी और ये अंबेडकर जी है, ये सब बॉम्बे चले गए। उनके टीचर्स ने कहा कि आपका बेटा बहुत पढ़ाई में होशियार है, कहीं ना कहीं इनको एडुकेट करने के लिए आप ये करिए। तो ऐसे करते वो लोगों ने सोचा कि इट इज ओके, इनको बेस्ट एजुकेशन दी जाए। अब उसके FATHER जो थे वो फीस भरते थे और उतनी कैपेसिटी तो हुआ करती नहीं थी उस समय। फिर भी उनको अ, कहीं ना कहीं एल्फासाइन हाई स्कूल था ना, अल्फ कौन सा स्कूल था, एल्फिन स्टोन हाई स्कूल था ना, एल्फिनस्टोन हाई स्कूल था ना जहाँ पे उनको पढ़ाया गया था, करेक्ट।
Elphinstone College.
तो अ, वो वहां पर भी ऐसे ही था। दो अ, बॉम्बे जो ऐसा शहर है कि जहां पर यू नो इतना ओपन माइंडेड है, ब्रॉड कैटेगरी के लोग, even I am from Bombay so I know how people are broad about. So फिर भी उनके साथ में वैसे ही बिहेव किया जाता था। वो जो अनटचेबिलिटी का जो ये था वहां पे भी चलता आया था। इट वाज नॉट कि टाइम जो है वो चलता जा रहा था। और वहां पर रहने के बाद भी भीमराव जी इस चीज को विटनेस कर रहे थे कि मेरे साथ तो यहाँ पर भी छुआछूत का बीमारी चल रहा है, यहाँ पर भी अनटचेबिलिटी है, I am staying in Bombay और इतने हाई स्कूल में पढ़ने के बाद भी even though I am been brought to that category की जहां पर मुझे अनटचेबिलिटी को ये फील कराना पड़ता है। तो उन्होंने सोचा कि मैं ये स्टडी करूंगा, वो स्टडी करूंगा, और उन्होंने सोचा कि मैं आगे जाके संस्कृत पढ़ता हूँ, लेकिन संस्कृत पढ़ने के लिए भी उनको अलाउ नहीं किया गया कि बिकॉज दिस इज, वो उस कैटेगरी से नहीं थे कि जहां पर उनको अलाउ किया जाए कि तुम संस्कृत पढ़ो। तो ये सब जो हो रहा था ना, उनको अ, बहुत ये हो रहा था। फिर 1907 में आई थिंक उनका फ- जो ये था टेंथ वो कंप्लीट हुआ है ना। तो उसके बाद में उनकी शादी हो गई। आफ्टर टेंथ पास होने के बाद में आपको पता है कि तबे के जमाने में क्या होता था कि छोटे बच्चे में ही शादी हो जाती थी। तो in the age of fifteen years वो शादी कर लिया था, जिसकी उसकी अ, उनकी जो वाइफ थी उनका नाम था रमाबाई, है ना। फिर अ, ऐसे करते हुए उन्होंने सोचा कि मेरी शादी भी हो गई ना, after getting married he thought कि बाबा मुझे कुछ तो चाहिए।
फिर उस समय शाहू महाराज का ये था, उन्होंने सोचा कि मैं स्कॉलरशिप, उस समय एक स्कीम भी चली थी कि भाई एक मैं स्कॉलरशिप देने वाला हूँ और उन बच्चों को स्कॉलरशिप दी जाएगी जो कहीं ना कहीं पढ़ने वढ़ने में बहुत होशियार है। और आज आपको भी पता है कि in there are lot of Indians till today serving the better countries outside, है ना, आज भी है। तो उन्होंने कहा कि मंथली स्कॉलरशिप देता हूँ। अब शाहू महाराज ने एग्री किया कि भाई हाँ मैं भीमराव को मंथली स्कॉलरशिप देता हूँ। फिर जैसे ही उनको स्कॉलरशिप मिली, फिर उनके बाद उन्होंने ट्राई किया कि इकोनॉमिक्स में डिग्री लेने के लिए ट्राई किया, फिर उन्होंने पॉलिटिकल साइंस पढ़ा, पर उतनी फीस पे करने के लिए उनके पास इतने पैसे नहीं हुआ करते थे। तो अंबेडकर जी को इनफैक्ट अवार्ड भी किया, दिया गया था कि इतना इतना पैसा कुछ था कि उनको थ्री इयर्स के लिए ये करना था। फिर उन्होंने एक एग्रीमेंट साइन की थी कि ठीक है बाबा आ, मैं आप लोगों की जो सिटी है वो उसको सर्व करूँगा, जो बड़ौदा स्टेट था उसमें जाके मैं काम करूँगा, ऐसे करके उसको स्कॉलरशिप मिली। वो स्कॉलरशिप के लिए बाहर चले गए और उसके बाद में उन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन करी न्यूयॉर्क में जाकर कोलंबिया यूनिवर्सिटी के अंदर, और वो पोस्ट ग्रेजुएट हो गए। उसके बाद में वो यूएसए गए, जो न्यूयॉर्क सिटी की मैं आपको बात बता रही हूँ। उन्होंने एमए किया 1950 में इकोनॉमिक्स और सोशोलॉजी में। उसके बाद में उन्होंने एमए एग्जाम देने के बाद में उसने उन्होंने majority of the exams clear किए, इकोनॉमिक्स में, सोशोलॉजी में, मास्टर ऑफ आर्ट्स में, डॉक्टरिंग डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी में, पीएचडी करते चले गए, करते चले गए, मतलब इतना उन्होंने कुछ हासिल कर लिया। लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में उन्होंने ये किया। उनको जो स्कॉलरशिप मिली, अब उसका प्रॉब्लम हो गया कि भाई मेरे को तो स्कॉलरशिप मिली है, मुझे तो बड़ौदा सर्व करना है, अब मैं क्या करूँ। तो रिटर्न टू इंडिया उनके लिए जैसे हो गया कि भाई एक नाइटमेयर हो गया कि भाई सपना टूटा, सब खत्म। तो आ, कहीं ना कहीं ये बात उनको बहुत खा जा रही थी कि मैं वापस वहाँ पे जाऊँगा, अब वापस मुझे इतनी सारी तकलीफें जो बेयर करनी पड़ेंगी। तो अंबेडकर जी ने जो हिंदू कास्ट सिस्टम है उसको लेकर जो उन्होंने ट्राई किया था कि भाई मैं इतनी एजुकेशन लेके आऊँगा उसके बाद में ये सब कम हो जाएगा, कहीं ना कहीं उनको ऐसे लग रहा था। लेकिन वो जहाँ भी काम करते ना, वहाँ के भी सर्वेंट्स उनके सामने क्या करते, जो फाइलें होती थी वो मुँह पे उठा के फेंकते थे उनके, मतलब ऑन द टेबल वो फेंक के चले जाते थे। They were not brought to that कि बाबा now he is economist, philosophy, इतनी सारी डिग्रीज लेने के बाद भी अगर उनके साथ काम करना है तो उनके साथ में ऐसा व्यवहार किया जाता था जो देखते ही बनता था, ठीक है। And he was feeling वे, और जहाँ पे after coming, after returning back, तो उनको वहाँ पे रहने के लिए जगह तो चाहिए ना, उनको अकोमोडेशन तो चाहिए, कहाँ पे रहेंगे। तो he was searching for the room कि भाई मैं रहूँ तो कहाँ रहूँ, तो रूम देने के लिए भी उनको कोई भी तैयार नहीं था, कोई भी तैयार नहीं, because of the untouchability reason nobody was giving him the room also. उनके बाद में उनको एक पारसी गेस्ट हाउस मिला, जहाँ पर उन्होंने ये रिवील नहीं किया कि मैं जो हूँ वो अनटचेबिलिटी सिस्टम यहाँ से आ रहा हूँ और मैं दलित हूँ, वो रिवील नहीं करने की वजह से उनको वो रूम। लेकिन आफ्टर that किसी को पता चला कि वो यहाँ पे रह रहे हैं तो लोगों का एकदम ऐसे लग गया, कुछ ऐसे लोग उनको मारने के लिए जमा हो गए, जिसको लेकर हम लोग अभी जो न्यू लॉ आया है है ना, मॉब लॉन्चिंग जो है, उसको लेकर हम बिल्कुल पढ़ेंगे। और ये चीजें यहाँ से टच हो रही है जब तभी के टाइम में हम लोग नहीं लेके आए थे, नाउ इट इज कमिंग, ठीक है। फिर भीमराव जी ने जॉब क्विट कर दिया और वो रिटर्न आ गए बॉम्बे को, क्योंकि इतना सब कौन ये करेगा ना। फिर आफ्टर रिटर्निंग उन्होंने क्या स्टार्ट किया कि बॉम्बे के अंदर ऐसे बड़ी बड़ी सिटी हो गई बॉम्बे, वहां पर थोड़ी ऐसा होता है। उन्होंने एक इन्वेस्टमेंट का काम स्टार्ट किया कि मैं एक इन्वेस्टमेंट लोगों को सिखाऊंगा और वहां से इनकम करूंगा। दैट बिजनेस ऑल्सो उसका फेल हो गया। फिर उन्होंने क्या किया कि he wanted to rise as a leader of Indian, जैसे अनटचेबिलिटीज को लेकर। तो उन्होंने 1988, 1918 में he was a professor in political और एक कॉलेज में पढ़ाने लगे, जो कि कॉमर्स और इकोनॉमिक्स का कॉलेज था, जो कि मुंबई में ये था, ठीक है। उसके बाद में उन्होंने क्या किया, वहां पर बैठ के एक मराठी न्यूज़पेपर स्टार्ट किया जिसका नाम था मूक नायक, ठीक है। उन्होंने वो स्टार्ट किया और उसमें उन्होंने स्टार्ट किया कि सारे लोगों को पता चलना चाहिए कि भाई जो अनटचेबल्स को लेकर उन्होंने आर्टिकल्स लिखना स्टार्ट किया, लोगों को बताना स्टार्ट किया, ठीक है। तो 1920 में जब भीमराव रिटर्न आए अपनी स्टडीज को कंप्लीट करके लंदन से, ठीक है, उन्होंने जो स्टडी कंप्लीट की वो एल एस ई कॉलेज जो था, he was the first Indian to complete the studies from London. हम में से तो दूर की बात है। फिर उसके बाद में उन्होंने क्या किया, जैसे ही वो कंप्लीट किया उन्होंने इकोनॉमिक्स में डिग्री ली 1923 के अंदर। फिर उन्होंने फिर वो barrister of law, see of course है ना, इतने सारे प्रॉब्लम ये करके उन्होंने बोला कि चलो अभी मैं uh, ये डिग्री के लिए ये करता हूँ। फिर उन्होंने एजुकेशन uh, लेते लेते सोशल इकोनॉमिक्स में उन्होंने आउटकास्ट सिस्टम को भी लेके आया और 1924 की एक सभा बैठी थी, जो क्या थी आप बताओ। 1924 में एक सभा बैठी थी जो अंबेडकर ने फॉर्म करी थी और वो प्रमोट कर रहे थे, उसमें सोशो इकोनॉमिक इंप्रूवमेंट लाने की कोशिश कर रहे थे और जो आउटकास्ट है हमारी, जो कास्ट रिलेटेड प्रॉब्लम चल रही थी, उनको वो चाहिए था कि वो हटे। तो what was the sabha sat in 1924, वो कौन सी सभा थी आप लोग बताओ।
बहिष्कृत हितकारिणी सभा।
हाँ वेरी गुड। उसमें क्या हुआ था उस सभा में, वो सभा में क्या हुआ था, वो जो मूवमेंट चली, उसने जो सभा बिठाई उन्होंने, उस समय क्या हुआ था, इस सभा में क्या हुआ था? हाँ, क्या चाहते थे ये सभा में? ये ये उतना जाना बस है क्या? बहिष्कृत हितकारिणी सभा है 1924 की, वो उसमें क्या करना, वो प्रमोट कर रहे थे एजुकेशन को, सोशल इकोनॉमिक्स चीजों को इम्प्रूव करना चाहते थे कि ये कास्ट सिस्टम जो इसको बंद किया जाए। फिर 1927 में अंबेडकर जी ने ये डिसाइड किया कि ऐसा मूवमेंट चलाएंगे कि अनटचेबिलिटीज के अगेंस्ट नहीं होनी चाहिए, ऐसा मूवमेंट चलाएंगे हम लोग। और ये उन्होंने उसके बाद में सत्याग्रह चलाया, फिर राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में आए, फिर Constituent Assembly में बैठे, है ना। इसके बाद ये बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए। आज भी आपको मैं बता दूं कि आपको पता है कि I am not going into wrong way, just a part of explanation, please इसको कहीं पे भी गलत नहीं समझिएगा। आज एक जनरल बात करती हूँ मैं आप लोगों के साथ में कि इनके समझो, इनकी जो मूर्ति है, इनकी मूर्ति को कहीं पे भी टच हो गया या कुछ हो गया तो आपको पता है क्या हो जाता है ना, यू ऑल नो ना, पता है ना आपको क्या हो जाता है कि इन केस ऐसा कुछ हो जाता है तो क्या होता है। नॉर्मली जैसे होता है वैसे होता है। आपने इसके बीच में एक, एक सिटी है जहां पर आपने देखा होगा कि, आ, कैसे दूसरे ऐसे कोई लीडर्स की अगर ऐसा कुछ होता है तो that doesn't happens what happens in this picture. क्या होता है मुझे बताओगे कि इनकी मूर्ति को कुछ हो जाता है, कुछ लग जाता है, या फिर ऐसा कुछ होता है कि सुबह कुछ हुआ या रात को कुछ हुआ, तो क्या होता है और क्यों होता
मोर्चे वगैरह निकलते मैडम ऐसे।
क्यों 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 क्यों
तो
सेक्शन लागू होता है।
नहीं, जो बुद्धिस्ट लोग है मैडम वो बाबा साहब को बहुत मानते हैं और वो ऐसा
क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने रिलीजन को चेंज किया था बुद्धिज्म में। बाबा साहब ने ये रिलीजन, अपनी रिलीजन को चेंज किया था, अपने आप को उन्होंने बुद्धिस्ट की रिलीजन में चेंज किया था। पता है आपको ये बात ना? क्योंकि उन्होंने क्या देखा कि जो बुद्धा थे ना वो क्या करते थे, उन्होंने ये देखा कि उनके, उनके जो भी डिसाइपल्स थे वो वुमेन्स को भी ये करते थे, मेंस को भी ये करते थे। इनफैक्ट वो सब चीजें देखने के बाद कि जो बुद्धिस्ट है उनकी जो प्रेरणा होती थी लोगों को देने के लिए, उनके अंदर ऐसे कोई डिस्क्रिमिनेशन ही नहीं था मेन एंड वुमेन को लेकर, वो दोनों को समान समझते थे और वो उस आत्मा का ज्ञान देते थे कि हम मोक्ष का ध्यान देते थे। बुद्धिस्ट जो थे ना उनके इसमें, उनके कल्चर में ही मोक्ष है कि जैसे हम दुनिया में आते हैं, हम जो प्राणी हैं, ठीक है, डेथ एंड बर्थ की जो बात होती है, if you are coming into this, जैसे आप हो आज, और उसके बाद में हमारा जो लाइफ खत्म होता है तो जो 84 लैक्स के हम चक्कर काट के आते हैं and then we come to the human picture, मतलब जो ह्यूमन बीइंग बनते हैं, वो स्टोरी बुद्धिस्ट की सुनने के बाद में भीमराव जी ने देखा कि यहाँ पर तो जो ज्ञान दिया जा रहा है वो आत्मा का ज्ञान दिया जा रहा है, और यहाँ पर सभी लोगों को, जैसे महिलाएं हो गई उन्हें भी इस, और विडो महिला उसको भी लिया जाता था। वो बुद्धिज्म कास्ट में उन्होंने ये देखते हुए अपने कास्ट को, रिलीजन को चेंज किया था।
उन्होंने बुद्धिस्ट कल्चर को अडॉप्ट किया था। आप देखेंगे कि एक अ, उन्होंने पूरा अपने आप को चेंज कर लिया था बुद्धिज्म के इसमें। तो बुद्धिस्ट लोग जो है वो भीमराव जी को इतना मानते हैं क्योंकि वो बुद्धिस्ट को ही फॉलो करने लगे थे। जो बुद्धा का कल्चर था, जो चाहते थे कि जो इंसान है वो आया है तो उसको मोक्ष मिलेगा, तो वो कैटेगरी में उन्होंने देखा कि यहाँ पर तो कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं, यहाँ पे तो अनटचेबिलिटी का कोई भी बात नहीं है, या कोई भी ये नहीं सोचेगा कि अगर हमने इनको हाथ लगाया तो पल्यूट हो जाएँगे या हम लोग इस चीज पे यहाँ पे रह जाएँगे। तो इस वजह से उन्होंने वो कल्चर को अडॉप्ट किया और उन्होंने अपने रिलीजन को कन्वर्ट किया इन अ बुद्धिस्ट। इसीलिए बुद्धिस्ट लोग जो है वो भीमराव जी को बहुत मानते। ये बात थी। है राजेश?
बहुत डीप बताया मैडम, इतना तो कुछ दो चार किताब पढ़ना पड़ेगी तब मालूम होगा मैडम।
अरे आप ही आ, ऐसे कैसे अ, किताब पढ़नी पड़ेगी इधर। मैंने अ, मैं आपको इसलिए बोल रही हूँ ना कि मुझे बाद में ऐसा लग रहा था कि आप लोगों को ये पता होना चाहिए ना कि ये कैसे बने, इनका क्या नाम था, इन इनके पहले क्या हुआ था, और ये जो अनटचेबिलिटी को लेकर जो इन्होंने एकदम ये चलाया। और पता है गांधी जी भी चाहते थे कि अ, बाबा भी- जो अ, अंबेडकर साहब है वो उनके साथ में बैठे, नहीं तो आपको पता है क्विट इंडिया मूवमेंट चली थी, बराबर है ना, दांडी मार्च का जो ये था। आज गांधी जी को वो, आप जितना गांधी जी का ये सुनते, मतलब I am not saying in a very wrong way और समथिंग, मैं सिर्फ एक्सप्लेनेशन पार्ट पे बोल रही हूँ कि गांधी जी का नाम, गांधी जी एक्चुअली देखा जाए तो लोग बोलते थे वो तो मुखौटा पहन के बैठा है, लेकिन भीमराव जी ने लिटरली वो फील किया क्योंकि अनटचेबिलिटी से वो खुद गुजरे थे, उन्होंने वो फेस किया, उन्होंने वो एक्सपीरियंस किया, वो दर्द बर्दाश्त किया उन्होंने, जिसके वजह से वो निखर के ऐसे आए। और एस टी एस सी लोगों के लिए उन्होंने क्यों किया, वो जो एक अ, सभा बिठाई थी, जो Constituent Assembly की हम बात करते हैं ना यहाँ पर, कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट कब हुआ, इफेक्ट में कब आया, और ये सब जो असेंबली बैठी, अ, फिर उन्होंने जो गवर्नमेंट का ये किया। एक्चुअली देखा जाए, मैं आप लोगों को बता दूँ कि दो इनका अंबेडकर जी जो भले ही पुअर फैमिली से थे, दलित कास्ट के थे, अनटचेबिलिटी से लेकर ये थे, पर फिर भी जो मोमेंट्स इन्होंने चलाई उसके बाद में आकर वो बनते ही बोलते हैं। भले ही मैं कहूँगी कि गांधी जी, गांधी जी आज भी हम लोगों का नोट गांधी जी पे है। एक्चुअली मैं एक बात बताऊँ कि गांधी जी नोट पे जरूर है, लेकिन जो दिल पे है वो भीमराव अंबेडकर जी है। ये सब जन बोलते हैं, it is not me, it is not the book, it is a real thing what I am telling you.
ठीक है, उसके बाद में जो इन्होंने जो डिग्रीज ऑब्टेन की थी इकोनॉमिक्स में, पॉलिटिकल साइंस वगैरह में, तभी के टाइम में इतना कौन स्टडी करता है। और एक पीएचडी तो छोड़ो, दो पीएचडी तो छोड़ो, ये तो पीएचडी के ऊपर पीएचडी करते जा रहे थे। हाँ, इन्होंने सोशियोलॉजी में की, इन्होंने हिस्ट्री में करी, इन्होंने फिलोसॉफी में करी, इन्होंने एंथ्रोपोलॉजी में करी, उन्होंने कॉमर्स में ये किया। इतना सब कुछ करने के बाद में फिर भी अनटचेबिलिटी तो हटने का नाम ही नहीं ले रही थी ना, कहाँ हट रही थी। फिर इनके 1916 में जब national dividend of India historic analysis study हो रही थी, एमए फाइनली इन्होंने जब रिसीव किया ना पीएचडी इन इकोनॉमिक्स, वो तो तीसरा था। और उसके बाद वो लंदन जब चले गए तो ये सब चीजें जो कास्ट, जो कास्ट है ना, C A S T E S, जो रिलीजन के बारे में बात कर रहे हैं, जो कास्ट के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, वो सब चीजें वो ट्राई कर रहे थे कि भाई हटे, जिस वजह से वो ये सब करने की कोशिश कर रहे थे, because it is not easy. आज भी आप देखेंगे कि भले ही इनके लिए जो करके गए अंबेडकर साहब, बहुत अच्छा करके गए, आज कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, वो पानी पीने का उन्हें तो साथ में रहने का हो, साथ में घूमने का हो, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। लेकिन जो रिजर्वेशन ये लेके आए, वो रिजर्वेशन गांधी जी भी लेने के लिए बैठे थे। वो रिजर्वेशन जिसका नाम चला था पूना पी एक्ट, वो रिजर्वेशन लेने के लिए वो भी बैठे थे गांधी जी। 1932 में जब ब्रिटिश ने अनाउंस किया था कि हम लोग एक सेपरेट ये करेंगे, तो गांधी जी ने भी बोला कि बाप रे, अगर ऐसी बात है तो मुझे जो भीमराव साहब का साथ लगेगा, वरना डिवाइड एंड रूल हो जाएगा, हिंदू कम्युनिटी जो होगी वो डिवाइड हो जाएगी, जिसके वजह से वो उनका साथ इनफैक्ट चाह रहे थे। गांधी जी चाह रहे थे कि मैं अकेले इनफैक्ट नहीं कर पाऊंगा, वो इनफैक्ट चाह रहे थे कि ये साथ में हो, क्योंकि उनको पता था कि इनकी जो है ना वो बरोबर चलती है। तो गांधी जी ने जब प्रोटेस्ट किया था, फास्ट करने बैठे थे और उनको जेल भेजा गया था, जो हमारी पूना की यरोडा जेल है, और वो जो फास्ट कर रहे थे कांग्रेस के जो वो पॉलिटिशियंस थे, जो मदन मोहन मालविया, पालवनकर भालो, इन्होंने जॉइंट मीटिंग रखी थी अंबेडकर के साथ में कि सपोर्ट करो हमारी यरोडा को इसको। ये लोग चाह रहे थे कि उनको सपोर्ट चाहिए, क्योंकि गांधी जी अकेले करते भी कुछ नहीं कर पा रहे थे। आपको पता है दांडी मार्च में क्या हुआ? आपको पता है गांधी जी ने क्या किया?
है ना, जो पूना का मैं आपको बता रही हूँ, तो वो इनफैक्ट चाह रहे थे कि ये रिजर्वेशन जो है इनको मिले। तो ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर 1932 के अंदर एक एग्रीमेंट साइन हुआ, जो पूना पी एक्ट जो साइन किया अंबेडकर साहब ने, जो कि इन दलित्स के जो डिप्रेस क्लासेस के लोग थे, और जो दूसरे, दूसरी सिग्नेचर की थी मदन मोहन मालवीय जी ने, ठीक है। और इसमें क्या था कि जो रिजर्व सीट्स है इन लोगों को इसके अंदर रिजर्व, पहले जो रिजर्व सीट्स थी वो 71 थी, उसको बढ़ा के उन्होंने 148 सीट्स करी थी, वो चाह रहे थे। लेकिन यहाँ पर भी जो भीमराव साहब है इन्होंने बराबर उस चीज को उधर से निकाला, मतलब गांधी जी जो चाहते थे वो नहीं होके इन्होंने अप, अपने सीट्स को ज्यादा रिजर्व करा के ले लिया। अब उनको तो ऐसे हो गया कि अरे हमने तो इनको खुद बुलाया था भाई, ये हमारा हिस्सा होना चाहिए तो हमको ये सब मिलेगा इनसे, वो तो छोड़ो वो तो गया, ये तो खुद का आ, मतलब प्रॉफिट करके निकल गए। ऐसे तो गांधी जी को इनफैक्ट ही हो रहा था कि अरे ऐसे कैसे, ऐसी बात हुई थी। तो ये जो एग्रीमेंट साइन हुई थी, तो ये जो डिप्रेस क्लासेस को रिसीव हुआ था 148 सीट्स, इनफैक्ट 148 सीट्स इनको रिसीव हुआ था ड्यूरिंग दैट पीरियड, और अलोकेट हुआ था ये सब कुछ। इंस्टेड ऑफ 71 सीट्स इनको 148 सीट्स लेके, और ये लोग कहीं ना कहीं ये कर रहे थे, और गांधी जी इनफैक्ट जो सोच रहे थे उसका रिवर्स हो गया, समझ रहे हो। और इसलिए आपको मैं बता दूं कि आज भी आपको पता है कि fourteen April is Ambedkar Jayanti day, ठीक है। ये तो मैंने सिर्फ उनकी थोड़ी सी बायोग्राफी बताई है, इट्स नॉट, अभी तक मैं डिटेल में भी नहीं गई, लेकिन मुझे ऐसे लग रहा था कि आप लोगों को थोड़ा बहुत तो उनके बारे में मालूम होना चाहिए before the constitution entering, before the Constituent Assembly, उनने उन कैसे आए, वो कैसे उन चीजों का हिस्सा बने, कौन से कौन से फर्स्ट राउंड टेबल जो कॉन्फ्रेंसेस चली उनमें इनका कैसा रोल था, वो जैसे प्रोफेसर बनने के बाद में इनके जो है वो कैसे टर्न हुए, ये बुद्धिस्ट में कैसे आए, इन्होंने जो धर्म देखे कि जो दूसरे धर्म धार्मिक लोग हैं वो क्या कर रहे हैं और हमारे साथ में क्या किया जा रहा है, उन्होंने खुद सब बातों को फील करके देखा ना, वो सब बातें नोटिस करी ना, नहीं तो क्यों, नहीं तो क्यों, फिर तो बस वही बात थी ना, किसके लिए भी इजी था ये सब करने के लिए। तो ये जो इनकी पासपोर्ट की जो मूवमेंट चली थी, जिसके अंदर ये बोल रहे थे कि जो लोग हैं, आपको मैं बता दूं कि हमारे जो रिलीजन्स थे, बुद्धिस्ट थे, हिंदुइज्म था, क्रिश्चियनिज्म था, इस्लामिज्म था, जिसमें इन्होंने देखा ना कि हिंदू में भी कुछ ना कुछ है, क्रिश्चियंस में भी पता नहीं क्या ही मतलब अलग ही है ना कि ये करोगे वो करोगे। तो ये बहिष्कृत हितकारिणी सभा जो चली थी वो उनको क्यों चाहिए, क्यों चली थी वो? क्योंकि उनको चाहिए था कि लोगों को फ्री हॉस्टल्स मिले, स्कूल्स मिले, फ्री लाइब्रेरीज मिले, इसके लिए उन्होंने शुरू किया ना ये।
और इन्होंने क्या देखा कि जो बुद्धिस्ट है उसमें दलित्स को इजीली कन्वर्ट किया जा रहा था, और जो हिंदूज थे, जो इनफैक्ट अभी ऐसा थोड़ी है कि अंबेडकर साइड में हिंदूज नहीं थे, दलित हिंदू नहीं थे, तो उनको वो इजीली कन्वर्ट कर रहे थे बुद्धिज्म में, और इसके वजह से जो बुद्धिस्ट कल्चर है वो फॉलो किया जाता है इसमें। समझा?
Yes ma'am.
आप सबको समझा? पहले मुझे बताओ so that I can move ahead.
Yes madam, बहुत डीपली लिया मैडम, कुछ कुछ ख्याल मेरा डबल देखना पड़ता मैडम वीडियो।
डबल मतलब? मैं समझी नहीं।
यानी बहुत डीप लिया मैडम आपने।
क्यों नहीं, मतलब अगर हमको ये पता ही नहीं रहेगा कि एग्जैक्टली क्या है और इनका रोल क्या है, इनकी बायोग्राफी क्या है, हम कॉन्स्टिट्यूशन में ये कैसे आए, कॉन्स्टिट्यूशन में इन्होंने कैसे लिखा और कॉन्स्टिट्यूशन को इन्होंने कैस किस तरीके से लिया, और जो इंदिरा गांधी जी है।
नहीं जनरली मैडम सो अब जनरली सोसाइटी में कैसा है मैडम, अब मैं राजपूत समाज से क्षत्रिय में हूँ। अब मुझे एक ऐसा लगता है, मेरा व्यू ऐसा है कि बाबा साहब जो है वो पिछड़ों के नेता है, दलितों को मेरा उनसे कुछ संबंध नहीं।
हाँ। हाँ।
यानी जनरल रूल ऐसा सोसाइटी में ऐसा लगता है मैडम सबको।
हाँ।
हमारे लिए उन्होंने कुछ नहीं किया, जो किया पिछड़ों के लिए किया।
हाँ। हाँ, लेकिन वो जो करके गए ना, ये देखो उनका थोड़ा सा ये रॉन्ग मूव लिया जाता है, लेकिन वो जो करके गए ना, देखो एक्चुअल में देखा जाए, आज मैं एक बात बताऊँ कि एक, प्लीज रॉन्ग मत लेना, मैं उससे पहले ही आप लोगों के सामने अपोलॉजी बोल रही हूँ कि आज के टाइम पर इफ यू सी, वो अनटचेबिलिटी आज भी है।
ऐसा।
मैं ऐसे नहीं कहूँगी it is all over finished. वो जो करके गए एस टी एस सी वालों के लिए बहुत फायदा है उनको। वो कब शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब बना, ये भी मैं आपके साथ में डिस्कस करूँगी कि व्हेन।
नहीं नहीं मैडम, आज आज भी शादी हो गई मैडम, जो पंगत रहती ना शादी की, तो विलेज में दलित लोगों को अलग से बैठाया जाता।
हाँ।
आज भी उनके घर ऐसा है, अलग है बोले एक कोपरे में, सेंटर में, मिक्स नहीं है।
हाँ करेक्ट। हाँ हाँ हाँ, मिक्स नहीं है, मिक्स नहीं है, बिल्कुल करेक्ट। आज भी उनको कहीं ना कहीं साइडलाइन किया जाता है। आज भी मैं एक बात बताऊँ, मतलब मैं इसके लिए अपोलॉजी के लिए क्यों बोला, why I am feeling so sorry about it, कि today also if you see the ladies जो कि वॉशरूम्स वॉश करती है, अब आप देखो ये बात आज भी है, ऐसा नहीं है कि वो कल्चर खत्म हो चुका है, एवरीथिंग इज ओवर, आज भी है। अ, मैं इसके लिए बहुत, I am not saying it so fluently just because even I am feeling bad to speak about it, but ऐसा नहीं है कि इट इज फुल्ली गॉन, ऐसा नहीं है।
आज भी वो नहीं है। तो इसलिए तो मैं बोल रही हूँ ना कि ये शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब कैसे बना बाद में, ये पहले शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब थोड़ी था। इससे पहले तो ये लोगों को दलित ही बोला जाता था ना। मैंने इसके लिए आप लोगों को तीनों कास्ट बताई कि ये जो तीनों कास्ट जिसमें इन्होंने खुद देखा, इन्होंने अपना रिलीजन चेंज कर दिया। अंबेडकर साहब ने अपना, वो एम्बेरस थे इन सब चीजों को लेकर कि बाप रे, मतलब ये कैसे खत्म होगा, आखिर इसका अंत कैसे। तो फोर्टीन ऑफ अक्टूबर 1956 में उन्होंने अपने आप को चेंज किया था ये सब करने के लिए। He try, he changed his religion. वो अपने आप को बुद्धिज्म कैटेगरी में इसके लिए तो लेके आए क्योंकि वो खत्म होने के लिए बात ही नहीं थी। और बुद्धा का जो रिलीजन है वो अडॉप्ट इसीलिए किया उन्होंने कि उसके अंदर किसी के साथ में भी ऐसी कोई एक्टिविटी नहीं होती थी जो नहीं होनी चाहिए। मतलब मेल हो, फीमेल हो, विधवा लेडीज हो, उनके साथ में भी समानता से चल रहे थे। और जब वो ज्ञान देते थे ना, तो वो आत्मा का बोध करवाते थे। द बुद्धिस्ट जो उनका कल्चर था, वो मोक्ष की बातें करते थे कि ना हिंदू ना मुस्लिम कोई वो नहीं था। और इजीली हम मैंने देखा था कि इस चीज को लेकर जो ये साइड वाले कास्ट वाले लोग हैं ना, क्योंकि अंबेडकर साहब ने अपने रिलीजन को चेंज कर दिया ना, उनको देखकर काफी सारे हिंदू चेंज हो गए। इमीडिएटली उन्होंने भी ये डिसीजन ले लिया कि मैं आपको बता दूंगी कि जो फिगर है इन लोगों का, कन्वर्टिंग फिगर था, थ्री लाख लोग थे, तीन लाख लोग जो हिंदूज थे और वो कन्वर्ट हो गए बुद्धिस्ट में। उसका रीजन ही ये था क्योंकि वो भी देख देख कर ना अंदर इंसान आखिर तो खत्म होगा ना, आखिर तो ये होगा ना। उन्होंने इतनी सारी एजुकेशन स्टडी करी और ये किया। इससे पहले ही इनके कोई तो अंकल थे, डॉक्टर भीमराव साहब के अंबेडकर के अंकल थे, जो कुछ ऐसे साधु वगैरह ये थे, उन्होंने ये भविष्यवाणी पहले ही कर दी थी। उन्होंने ये भविष्यवाणी पहले ही कर दी कि ये जो आएंगे ना, ये दुनिया पे राज करेंगे, ये लोगों की जो जिंदगी है ना वो बदल के रख देंगे। समझा?
Yes ma'am.
I hope not so much, but मैंने ट्राई किया है कि आप लोगों को हर वो बात बता सकूं जितना मैं बता सकती थी इन दिस सेशन।
मैम ये आपने कहाँ से पढ़ा मैम?
कहाँ से पढ़ा? एमपी जैन की बुक से पढ़ो।
MP Jain.
यस, मैंने आपको वही बोला था इससे पहले ही कि एमपी जैन के बुक को रेफर करो। मैं जो आप लोगों को ये सारे नोट्स लिख, लिखती हूँ और करती हूँ ना, ये सब एमपी जैन के बुक्स है। ये सारा का सारा एमपी जैन है।
इसलिए तो मैंने देखो उस दिन आपके सामने ये स्टार्ट किया था भीमराव अंबेडकर साहब के जो स्पीच चली थी, जो Constituent Assembly में बैठे थे और जो शब्दों जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया था वो सेकुलरिज्म को लेकर उन्होंने तो पहले ही अवॉइड कर दिया था ये सारे शब्द, वो चाहते ही नहीं थे। वो so so intelligent, so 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 smart, उनको पहले से ही पता था कि इसके रेपोकशंस क्या होने वाले हैं, इसके फायदे क्या है, इसके नुकसान क्या है। ठीक है,
यस मैडम, बहुत बढ़िया बताया madam.
Yes ma'am, yes ma'am.
मैं और भी आपको जैसे आगे आगे लेके जाऊँगी ना अंबेडकर साहब की कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ, आपको और और मैं क्लोज लेके आती जाऊँगी इन सब चीजों को लेकर। आई दैट देखो आपने मैंने हिस्ट्री स्टार्ट की तो वो भी मैं आपको डिटेल में लेके गई थी, तो मुझे ऐसा लगा था व्हाई नॉट दिस, आपको पता होना चाहिए ये सब। ये भी मैं बताऊँगी कि schedule caste and schedule tribe. अच्छा, what is the question? The Constituent Assembly का vice president, secretary, adviser, panel member कौन है? आपको पता है Constituent Assembly का अ, कौन है, पता है आपको? हाँ, सच्चिदानंदा सिन्हा जो चेयरमैन थे Constituent Assembly के, उसके बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उसके बाद में जो वाइस प्रेसिडेंट थे कौन थे वो? हरेंद्र मुखर्जी। ठीक है, मैंने अभी आपका क्वेश्चन देखा, sorry. Vinayak is there in the class?
Yes. Yes ma'am. Adviser कौन है मैम?
Adviser जो थे, ही वाज
बी एन राव थे क्या?
Constituent Assembly के सरदार पटेल थे adviser, not B M Rao.
Okay madam.
Sardar Patel was the adviser.
नहीं, बी, बी एम राव सुना है मैम, मैं कंफर्म करने के लिए पूछा था।
No, advisory member of the Constituent Assembly Sardar Patel.
आ, शायद बी एन बेनेगल नरसिंह राव थे।
नहीं, जितना मेरे को पता है मैंने आपको बता दिया।
हाँ ठीक है ma'am.
He was the B, B R.Ambedkar जो थे वो he was a chairman of drafting committee. और आप लीगल एडवाइजर पूछ रहे हो तो बी एन राव थे।
Yes ma'am.
किसका?
हाँ, लीगल एडवाइजर, हाँ हाँ।
यस, लीगल एडवाइजर अगर आप पूछ रहे हो तो ही वाज बी एन राव, और चेयरमैन पूछ रहे हो तो इट्स बी, B.R.Ambedkar, और वाइस प्रेसिडेंट पूछ रहे हो तो एच सी मुखर्जी थे।
Okay. Okay. Okay.
Okay,
Okay, thank you ma'am.
Most welcome.
चलो, I hope I have emphasized to the detail of this. Still I will move ahead. How S T and S जो है वो कैसे पढ़ा. First it was what, now it is what, and how they are enjoying with this seats. ये भी हम आपको बताएँगे कि बाबा साहेब अंबेडकर ने इनके लिए क्या कुछ नहीं किया और करते करते उन्होंने कितना कुछ किया, कौन सी एज में उन्होंने पढ़ाई की, ये किया, वो मैं सब बता चुकी हूँ आपको। ही वॉज वेरी यंग, ये यंग गन थे और उन्होंने ये सारी चीजें करते गए करते गए। यू नो, इवन इफ आज दिन तक मैं कहूँगी, I am not categorising और something, please don't take me wrong, आज दिन तक इनके यहाँ से एक भी जना बाबा साहेब अंबेडकर को ये फॉलो करते हैं, लेकिन उनकी तरह आज दिन तक कोई भी नहीं बन पाया। आई वुड से कि नो बडी मीन्स नो बडी। ठीक है,
Yes madam.
समझ में आया? आगे बढ़ूं, स्टार्ट करती हूँ। ठीक है, now emphasizing upon the significance of liberty, equality and fraternity. पहले तो मैं आपको बताऊँ कि ये भाई liberty है क्या। आपको पता है कि जब आप प्रियम्बल ओपन करते हैं तो आप liberty of thought, expression, belief, faith and worship को आप अपनी आँखों से देख चुके हैं। Then comes equality. Equality में स्टेटस की बात करता है, अपॉर्चुनिटी की बात करता है, and to promote them among all. ठीक है, fraternity की बात करूँ मैं, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. पहला शब्द। नाउ liberty जो है, liberty का मतलब क्या है मैं आप लोगों को पहले बता चुकी हूँ। अगर आपको फिर सुनना है तो मैं फिर बता देती हूँ। देखो, liberty का मतलब होता है कि फ्रीडम, जहाँ पर रेस्ट्रिक्शन नहीं है, दैट्स liberty. ठीक है, ये जो थॉट, एक्सप्रेशन, बिलीफ, वर्शिप हम सुनते हैं तो कहीं ना कहीं ये किस चीज के बारे में बताता है? ये सोशल रेस्ट्रेन के बारे में बताता है, जो सोशल रेस्ट्रिक्शन लगती है उसके बारे में बताता है, और ऐसी रेस्ट्रिक्शन जो सबॉर्डिनेट है और कहीं ना कहीं बहुत सारे लोगों के लिए एक हैप्पीनेस है, क्योंकि कहीं ह-, हमको liberty है, जहाँ पर हमको फ्रीडम है, जहाँ पर हमको किसी की रेस्ट्रिक्शन नहीं है, मीन्स हमारे पास liberty है।
हमारे पास liberty है, we are liberal to do whatever we want to do, है ना? That's called as liberty. Now speaking about equality, why this second word is so important? Article 14, Article 15, Article 16, Article 17, Article 18. Equality के बारे में बताता है? हाँ बिल्कुल बताता है। तो खाली equality यही आर्टिकल्स बताते हैं, बाकी सब सो गए हैं क्या? नहीं ना, बताऊंगी कैसे। अब जो डिफरेंट राइट्स है जो इंडिविजुअल को देने चाहिए, है ना, और ये बहुत जरूरी है हमारी सोसाइटी के अंदर समझने के लिए कि equality होता क्या है। और equality की बात करूं तो पहला वर्ड आता है status, S T A T U S. सुनने के लिए कैसे लग रहा है? तेरा स्टेटस क्या है, तेरी औकात क्या है। हम कभी-कभी ये वर्ड तो ऐसे बोल देते हैं ना, it is very freak word, है ना, we speak it in a very easy way. तेरा स्टेटस क्या है। तो equality ऑफ स्टेटस का मतलब ये है कि Constitution ने सभी लोगों को इक्वल ये दिया है, इसीलिए ये वर्ड आया equality. जो अपॉर्चुनिटी दी गई है हर किसी इंडिविजुअल को एक अपॉर्चुनिटी की तुम तुम्हारा अपना डेवलपमेंट करो, इस तरीके से करो कि हम हमारे हमारे को कुछ ये नहीं है, हम तुमको अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, हम आपको स्पेशल प्रिविलेज दे रहे हैं, क्योंकि इनके अकॉर्डिंग सब लोग कानून के नजरों में इक्वल है। इसीलिए Constitution ने equality before law, equal opportunity for everyone को लाया in the form of article 14, 15, 16, 17 and 18. Okay, now third word, fraternity. इसका मतलब क्या है? Dignity of the individual. ठीक है, fraternity का मतलब ही क्या है? ऐसा आपको अश्योरेंस देना कि भाई आप जो एक पर्सन हो, आपकी अलग डिग्निटी है, और उस चीज को जैसे हम कहते हैं ना कि भाईचारा, ब्रदरहुड जिसको हम बोलते हैं, बहन बहन भाई भाई, आपने सुना होगा India is my country, all Indians are my brothers and sisters. This is a call as fraternity. ठीक है, और ये fraternity का मतलब ही ये है कि fraternity हम लोगों को यूनिटी के बारे में बताती है, जो लोगों के बीच में है, जो हमारे नेशन में है, जो हमारे इंडिया में है, हमारा इंडिया जो हमारा, जो हमारी कंट्री है उसके अंदर है, ऐसे बताने की कोशिश करता है ये हमारा प्रियम्बल। तो ये इसका आउटकम क्या है?
इसका आउटकम क्या है? fraternity का आउटकम ये है कि हम सबको इक्वल फंडामेंटल राइट्स है। ठीक है, ठीक है, क्लियर हुआ? fraternity का मतलब क्लियर हुआ? This three words are clear, liberty, equality and fraternity. ठीक है, क्योंकि ये प्रियम्बल में यूज किए गए वर्ड्स है।
Yes ma'am.
और डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने ऑब्जर्व किया जब अपने स्पीच को वो खत्म कर रहे थे उस Constituent Assembly में ऑन 25 November 1949 ये प्रिंसिपल्स को ब-, उन्होंने एग्जैगरेट करके देखा। Liberty, equality, fraternity ये सेपरेट नहीं है, ये एक ट्रायंगल है। ट्रायंगल आप देख रहे हो ना, liberty, equality, fraternity, ये तीनों एक ट्रायंगल है। और this triangle is equals to trinity, T R I N I T Y. Trinity का मतलब ट्रायंगल। ये जो ट्रायंगल है, equality, liberty और fraternity, ये तीन जो है ये हथियार थे कॉन्स्टिट्यूशन के। हथियार मतलब मारने वाले हथियार नहीं, बोलने वाले। ठीक है। They form a union of trinity in the sense that to divorce one from the other is to defeat the very purpose of the democracy. Now coming to word democracy. ये वर्ड, uh, सुनने में कैसे लग रहा है ना, democracy. That means it's talking about democratic. India के अंदर दो टाइप ऑफ democracy है, है ना। इंडिया, इंडियन, uh, डेमोक्रेटिक है या नहीं है? है या नहीं है? दो टाइप की democracy है, एक है डायरेक्ट democracy, एक है इनडायरेक्ट democracy. हमारे इंडियंस को फॉलो कौन से करते हैं? Indirect democracy. कैसे, मैं बताती हूँ। डायरेक्ट democracy का मतलब समझो कि अगर आप लोगों को दूसरे कंट्री से व्यवहार करना है तो इंडिया के लोगों से पूछना पड़ेगा, भाई करें, भाई करें, हमको ये करना है इसके साथ में। तो आपको अगर परमिशन है तो that is direct, which is not followed. मतलब अगर ऐसा करेंगे तो हमारी जो पार्लियामेंट के गवर्नमेंट के लोग क्या करेंगे। इनडायरेक्ट का मतलब ये होता है कि जो वोटिंग से होता है, ठीक है, जो लोग हैं जिनकी एज 18 इयर्स एंड अबव है वो वोट करेंगे और उसके बाद में गवर्नमेंट जो है उन सब चीजों को करेगी। तो that is called as indirect democracy. You have a right to vote is equals to indirect democracy. ठीक है, ठीक है, क्लियर हुआ?
Yes ma'am.
Yes ma'am, yes ma'am.
democracy क्या है? indirect Direct democracy ना।
Yes yes.
Further Liberty can not be divorce from equality, equality can not be divorce from liberty. एक दूसरे को जुदा जुदा कर ही नहीं सकते, वो है तो मैं हूं, मैं है तो वो है, वाइस वर्सा। ठीक है, मैंने आपको ये जो ट्रायंगल बताया ना, equality, liberty और fraternity का, ये तीनों को एक दूस-, तीनों को एक दूसरे से जुदा कर ही नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर वो नहीं है तो वो उसकी कमी हो जाएगी, अगर वो नहीं है तो उसकी कमी हो जाएगी। तो without equality liberty would produce the supremacy of the few over the many. यानी तो फिर ऐसे हो जाएगा ना कि जो कहा था कि लॉ सुप्रीम है, है ना, फिर तो मतलब क्या हो जाएगा, equality रहेगी नहीं बिना fraternity के, बिना liberty के। तो इंडिविजुअल कैसे इनिशिएटिव लेगा, कैसे एक दूसरे को ये करेंगे, जस्टिस कैसे होगा मुझे बताओ। अगर ये नहीं होगा तो जस्टिस कैसे होगा? विदाउट जस्टिस हमारे जो हमारा ये है सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जस्टिस कैसे होगा, कैसे जस्टिस होगा अगर ये सब चीजों को हमने जुदा जुदा कर दिया, अलग अलग कर दिया? This will be not left alone. जो लोग इंडिविजुअली इनिशिएटिव लेते हैं इन सब चीजों को करने के लिए, जो, जो, जो राजनीति हमारी चलती है यहाँ पे पार्लियामेंट के अंदर, वो कैसे होगी फिर? समझ में आया? Am I clear till here?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
चलो एंड करते हैं क्योंकि मुझे लग रहा है कि बहुत हुआ।